दो दिन पहले अपने घर के आंगन में खेल रही तीन साल की बच्ची तेंदवे के हमले में गंभी रुप से खायल हो गई थी जिसके बाद स्थानिय भीड ने रात भर वनविभाग के दस अधिकारियों को बंद कर दिया था उसके बाद विभिन टीमों ने बाग तेंदवे क पकड़ने के लिए वनविभाग द्वारा पिंजरे लगाये गये हैं दो दिन पहले घर के आंगन में खेलते समय तेंदवे के हमले में तीन साल की बच्ची गंभीर रुप से घायल हो गई थी इसी बीच विभिन अदल बाग तेंदवे की तलाश कर रहे थे लेकिन आज सु जाला भटाला गाओ के पास बनाये गए पिंजरे में फस गई जांच के बाद चंदरपूर वन्यजिव देखभाल केंदर में भरती कराया गया है दुर्गापूर उर्जानगर शेतर में अब तक एक बाग और दो तेंदवे को पकड़ लिया गया है मान्वी जिवितास धोकादायक ठरलेला होता याला पकड़न्या करीता आमाला वरिष्ट कर्यालेकडून शुटाउट चे आर्डर प्राप्त धाले होते जनते त बिबट वारोंवार हल्लेकर दसल्या मोड़े फार आक्रोश होता आनि आमाला तेला पकड़न्या स्वाय गत आनि आमी सदर्मोहिम कंटिन्यू राववत होतो आनि दिनांक तेरा पासला आमी तेचा मागावरत होतो आनि त्याला शुटाउट न करता जेर बंद करने ट्रेंगूलाइज करून जेर बंद करने तामी एसस्वी दालो लाव यू दिपिका बाई सब जानना चाते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाइए सुरुची